Hello friends, welcome to Gamdar Edu. आज आपके लिए एक और नई video लेकर आया हूं। इस video में हम सीखेंगे vriksh ki uchai निकालना। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए फ्रेंड्स, मान लीजिए एक वृक्ष है, उसकी आपको हाइट निकालनी है, यानी कि ऊंचाई निकालना है, तो आप कैसे निकालेंगे? ये मकान भी हो सकता है या कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे एक ध्यान देने वाली बात है कि आपने नाइन्थ क्लास या टेंथ क्लास में पढ़ा होगा कि अगर इस तरह से कोई भी अगर ट्रायंगल होता है 90 डिग्री पर, ठीक है, तो अब उसकी ऊंचाई ये ये वाला जो है ना कि पी, इसकी आप आराम से निकाल लेते हैं, क्योंकि आपको ये मालूम होता है, ठीक है, और ये भी आपको मालूम होता है, तो आप ये निकाल लेते हैं। ठीक है, तो कुछ उसी प्रकार से लगेगा, लेकिन यहाँ पे कैसे निकालेंगे, यहाँ पे तो कुछ भी नहीं दिया हुआ। तो फ्रेंड्स, इस तरह के क्वेश्चन निकालना बहुत ही ज़्यादा सिंपल होता है, बट आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि हम किस तरह से निकालेंगे। तो video को ध्यान से देखना और अंत तक देखना, ठीक है। तो चलिए इसको निकालना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको डंडा ले लेना है या कोई लेंथ वाली, जैसे मान लीजिए आठ फीट नौ फीट वाली एक हाइट वाली कोई डंडा या बांस ले लेना है, ठीक है। आपको ये सबसे पहले ये सामान रख लेना है। Then उसके बाद आपको एक इंची टेप लेना है। क्या करना है, इंची टेप या फीता आप ले सकते हैं, ठीक है, ये आप सब ले लेंगे। मान लीजिए एक बैम्बो ले लिया आपने, बांस का डंडा, ठीक है, इंची टेप ले लिया आपने। आप यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं सन होता है, सूरज, ठीक है, तो इसकी रोशनी इस तरह से पड़ रहा होता है पेड़ पर, ठीक है, शेडो बनेगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसकी जो शेडो, मान लीजिए अगर यहाँ पे रोशनी पड़ रही है इसकी, ठीक है, सूरज की, तो ये शेडो बनता है। तो कुछ शेडो इस प्रकार से होता है। मान लीजिए यहाँ शेडो, तो यहाँ से मान लीजिए यहाँ तक ये आ गया शेडो का पॉइंट, ठीक है, यानी कि यहाँ पे इसका लास्ट शेडो है। क्या है फ्रेंड्स, लास्ट शेडो है, यानी कि शेडो का मतलब परछाई, छाया, ठीक है। तो इसको आप एक पॉइंट बना लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। आप देखिए जहां पे इसका टॉप होगा, टॉप पे एक पॉइंट बना लेंगे। मान लीजिए इसका टॉप अगर यहाँ पे जाता, ठीक है, तो ये टॉप यहाँ पे आ गया, यहाँ पे मान लीजिए टॉप आ गया, ये वाला टॉप, तो यहाँ से एक सीधी एक लाइन रेखा खींच लेंगे, लाइन, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं 90 डिग्री की तरह बन गया, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं 90 डिग्री बन गया। अब आपको क्या करना है, अभी भी तो आपको कुछ मालूम नहीं है, तो देखिए आपको क्या निकालना है, हाइट निकाल लेना है। तो हाइट को हम एक्स मान लेंगे, एक्स मान लिया आपने, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमें इसकी क्या थी, पेड़ की जो लंबाई हमें पता नहीं है, तो हमने उसको क्या करा, हमने एक्स मान लिया। अब इस वाले पॉइंट से इस वाले पॉइंट को तुरंत क्या करना है, हमें इंची टेप से नाप लेना है। तो हमने इसको नाप लिया, मान लीजिए ये हमारा 20 फीट निकल जाता है नापने के बाद, ठीक है। कितना निकल गया फ्रेंड, 20 फुट निकल गया, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, एक कोई एक हमें आठ या नौ फीट या दस फुट वाले हमें क्या करना है, एक बांस ले लेना है, ठीक है। क्या कर लेना है, एक बांस या डंडा, ठीक है, ऊंचाई वाली। तो हम क्या करेंगे, छह फीट वाली एक बांस ले लिया। मान लीजिए छह फीट इसकी क्या, यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी ऊंचाई कितनी है, छह फीट है। क्या है, छह फुट इसकी ऊंचाई है, ठीक है। तो ये बांस क्या करेंगे हम, इसको यहाँ पे खड़ा कर दिया इसको, ठीक है, यानी कि जमीन से इसको सीधा स्ट्रेट एकदम खड़ा कर दिया। तो ध्यान देने वाली बात है कि जो ये सूरज है, सूरज की रोशनी इसके भी टॉप पे पड़ेगी, और जब इसके टॉप पर पड़ेगी तो ये भी शेडो बनाएगा, यानी कि परछाई आएगी इसकी भी। तो मान लीजिए परछाई यहाँ पर आता है, ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये पॉइंट बन गया हमारा, ठीक है।
और ये कितना फ्रेंड, इसके 6 फीट है। और हम तुरंत क्या करेंगे, उसी टाइम यानी कि सेम टाइम पे इसकी लंबाई और इसकी लंबाई सब कुछ नाप लेना है, उसी टाइम करना है फटाफट, ठीक है। वरना क्या होगा कि सूरज अगर इधर उधर, अगर जैसे हमारे धरती आपको पता है मूविंग धरती है, ठीक है, यानी कि अर्थ हमारा मूव करती है, ठीक है। तो मूव करने से क्या होगा, उसकी मतलब अंतर आ जाएगा, ठीक है। मान लीजिए अगर ये आप 12 बजे नापते हो, ठीक है, और 4 बजे फिर इसको नापते हो, ठीक है, तो इसमें क्या आ जाएगा, डिफरेंट आ जाएगा, ठीक। अब आपको क्या करना है, इसकी लंबाई नाप लेनी है, यहाँ से लेके यहाँ तक नाप ले लेनी है, ठीक है। तो मान लीजिए यहाँ से हमने यहाँ तक नापा तो ये 8 फुट आया, कितना आया फ्रेंड, 8 फुट आ गया, ठीक है। अब इसका हम क्या करेंगे, नाम दे देंगे। तो इसका हमने नाम ए दे दिया और इसका बी दे दिया और इसका सी दे दिया। देख सकते हैं इसका हमने नाम दे दिया। अब इसका भी कुछ ना कुछ नाम दे देंगे, ठीक है। तो इसका भी हम नाम दे देते हैं, इसका नाम दे देंगे डी, ई और एफ, ठीक है। इनका हमने नाम दे दिया, आपको दिख रहा होगा अच्छे से, बताइए कमेंट करके दिख रहा है कि नहीं दिख रहा। अब हम क्या करेंगे, अब निकालेंगे कैसे भाई, आप देख सकते हैं यहाँ पे 8 पता है, इसका 6 पता है, ठीक है, लेकिन इसका तो हमें क्या पता है, ओनली 20 पता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अनुपात का यूज करेंगे, यानी कि रेशो का, ठीक है। तो क्या लगाएंगे यहाँ पे, अनुपात। क्या लगाएंगे फ्रेंड, अनुपात लगाएंगे हम यहाँ पे, अनुपात का यूज करेंगे यानी कि रेशो का, ठीक है। मैथमेटिक्स में हम रेशो का यूज कर सकते हैं आराम से, क्योंकि देखो सेम वही है। आपने देखा होगा जब हम कोई चीज प्रूफ करते हैं नौवीं या दसवीं की कक्षा में, यानी कि हम देख सकते हैं कि सामने वाला जो फिगर एक जैसा है, ठीक है, यानी कि ये भी फिगर और ये भी फिगर एक जैसा दिखने में है, तो वहां पे हम क्या करते हैं, प्रूफ करने के लिए हम क्या करते हैं, अनुपात लगा देंगे यहाँ पे। तो चलिए यहाँ पे अनुपात लगा देते हैं। तो ध्यान दीजिए एक बार फिर से कि देखिए आपको इसके बारे में कुछ नहीं पता था, आपने एक्स मान लिया, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक क्या सूरज की रोशनी की शेडो से हमने इसकी लेंथ नाप लिया जो कि 20 फुट है, ठीक है। तो सेम एक हमने 6 फीट का डंडा ले लिया और जमीन से खड़ा कर दिया सीधा, ठीक है। तो उसकी जो हाइट थी 6 फीट थी, ठीक है। और यहाँ से जो इसकी टॉप से जब इसकी शेडो यहाँ तक आ गई तो इसको भी हमने क्या करा, मेजरमेंट करनी, यानी कि इसकी लंबाई नाप लिया, तो ये 8 फीट आया, ठीक है। अब इसी में हम क्या करेंगे, अनुपात का प्रयोग करेंगे। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे कि जब हम अनुपात लगाएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे डी है और यहाँ पे ई है, तो हम क्या रख देंगे यहाँ पे डी ई बटे में ई एफ। क्या करेंगे, डी ई बटे में ई एफ, ठीक है, ई एफ लग दिया बराबर में, यानी कि ये बराबर ये कर देंगे हम, ठीक है फ्रेंड। तो देखिए अब यहाँ पे ए बी, तो हम लिख देंगे ए बी बटे में बी सी, क्या करेंगे फ्रेंड्स, बटे में बी सी। तो ऐसे हमने अनुपात लगा दिया, ठीक है, यानी कि रेशो का हमने प्रयोग कर लिया। तो आप देख सकते हैं डी ई जो हमारा क्या है, एक्स है, हमें मालूम नहीं है, पता नहीं है पेड़ की हाइट कितनी है, हमें यही निकालना है, ठीक है। बटे में ई एफ, ई और एफ, यहां से लेके यहां तक की जो इसकी हमारी जो लेंथ है यानी कि लंबाई है वो क्या है, 20 है, यानी कि 20 बराबर में इक्वल में देखिए ए और बी, ए और बी की जो हमें क्या है मालूम, जो हाइट है वो हमें मालूम है 6 फीट है, और बटे में बी और सी, बी सी की जो हमारी जो लेंथ है यानी कि लंबाई है वो कितना है, एट फुट है, ठीक है, यानी कि आठ फुट है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो भी कट रहा होगा तो उसको हम काट देंगे। तो देखिए हम नीचे से नीचे को काट देंगे। देखिए मान लीजिए दो के टेबल पे तो दो चौके आठ, ठीक है, और दो दहम बीस, दो दहम बीस हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। आप देखिए दो दूनी चार और दो पंचे दस, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे पाँच आगे कटने के बाद अब इसको हम कर देंगे क्रॉस मल्टीप्लाई। तो देख देख सकते हैं अगर पाँच की गुना अगर हम छः से करें तीस आ जाएगा, और एक्स की गुना अगर हम दो से करेंगे तो हमारा टू एक्स आ जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे हम कर सकते हैं, तो जब एक्स की गुना दो से करेंगे तो हमारा आ जाएगा टू एक्स, ठीक है, बराबर में छः की गुना जब पाँच से करेंगे तो हमारा हो जाएगा तीस, ठीक। तो आप देख सकते हैं अब यही जब यही जब x हमें x की वैल्यू निकालना है तो यहाँ पे गुना में है, यानी कि यहाँ पे गुना में है तो उधर जाके क्या बराबर के उधर जाके क्या हो जाएगा, ये डिवाइड में हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, तीस डिवाइड में दो, और इसको जब काटेंगे तो हमारा निकल के आ जाएगा पंद्रह। तो आप देख सकते हैं जो पेड़ की जो हाइट जिसको हमने x माना था वो हमारा कितना निकल कर आया, पंद्रह फीट निकल के आया, ठीक है। पेड़ की जो हमारी जो हाइट है वो कितना है, पंद्रह फुट है, ठीक है। I hope friends video आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो में एक लाइक करिए, और अगर हम चैनल पे नए व्यूअर्स हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।